Hello everyone, welcome back to Organise Learning channel. अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करें। तो Directorate of Education G N C T of Delhi की तरफ से 24 नवंबर 2021 के लिए इंग्लिश की वर्कशीट है। Worksheet number 116 class one के लिए वर्कशीट है। यहाँ सभी स्टूडेंट अपना नाम लिखेंगे और यहाँ अपने टीचर का नाम लिखेंगे। Hello children, how are you? Hope you are healthy and fine. तो कैसे हैं आप सब? और हम आशा करते हैं कि आप सभी स्वस्थ और खुश होंगे। When we go outside our homes we can see different types of trees, plants and animals around us. जब भी हम अपने घरों से बाहर जाते हैं तो हम अपने चारों तरफ अलग-अलग तरह के पेड़ पौधे और जानवरों को देखते हैं ना। तो these are our natural friends that nature has given us. ये हमारे नेचुरल यानी कि प्राकृतिक दोस्त होते हैं जो हमें किसने दिए हैं? नेचर यानी कि प्रकृति ने। They are useful to us in many ways. ये हमारे लिए बहुत उपयोगी होते हैं। We get many things like wood, paper, eggs, honey, fruits and vegetables from trees, animals and birds. हमें बहुत सारी चीज़ें जो है जैसे कि लकड़ी, कागज़, अंडे, शहद, फल, सब्जियां, ये सब हमें किससे मिलती हैं? पेड़ों से, जानवरों से और पक्षियों से। Now read aloud the sentences given below. अब नीचे हमें कुछ सेंटेंसेस दिए गए हैं तो हम इनको ज़ोर ज़ोर से बोलकर पढ़ते हैं। ये क्या है? हेन। तो नीचे क्या दिया हुआ है sentence? Hen gives us eggs. मुर्गी से हमें क्या मिलते हैं? अंडे। ये काउ, तो काउ गिव्स अस मिल्क। गाय से हमें क्या मिलता है? दूध। ये क्या है? बी। तो बीज गिव अस हनी। जो मधुमक्खी है वो हमें क्या, उनसे क्या मिलता है? शहद। ये क्या है? Plants. Plants give us flowers and fruits. पौधों से हमें क्या मिलता है? फूल और फल, ठीक है। और ये क्या है? Trees. Trees give us oxygen. पेड़ों से हमें क्या मिलती है? ऑक्सीजन। अब आगे देखते हैं। Match the following natural friends with the things they give us. ये नेचुरल फ्रेंड्स है हमारे, इनको हमें उन चीज़ों से मिलाना जो हमें इनसे मिलती हैं, नीचे जो दी गई हैं। One has been done for you, जैसे एक करके दिखाया गया है, ये हेन है और ये एग्स है, तो हेन से हमें एग्स मिलते हैं। अब ये दूसरा है, ये है प्लांट। प्लांट से हमें क्या मिलते हैं? फ्लावर्स और फ्रूट्स, तो इससे मैच किया। ये है काउ, काउ से हमें क्या मिलता है? मिल्क, तो इससे हम मैच करेंगे। ये क्या है? बी। बी से हमें क्या मिलता है? हनी, तो इससे मैच कर दिया। और ये क्या है? ट्री। ट्री से हमें क्या मिलता है? वुड भी मिलती है और ऑक्सीजन भी, तो इसलिए इससे मैच किया। अब अभिभावकों के लिए एक सुझाव रहेगा कि बच्चों को पेड़ पौधों और जानवरों की देखभाल करने के लिए प्रोत्साहित करें। और इसी के साथ साथ कोरोना से बचने के लिए keep maintaining physical distance of six feet और टू यार्ड्स। तो कोरोना से बचने के लिए सभी को छः फीट या दो गज की शारीरिक दूरी बनाकर रखनी है। तो आशा है आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।